Pancreatitis यानी पैनक्रियास के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिसकी वजह से पेट में जो है दर्द होता है और बहुत सारे बच्चों को भी ये इशू होता है। जब वो अल्ट्रासोनोग्राफी करके देखते हैं तो पता चलता है कि पैनक्रियास जो है इन्फ्लाम हो गए, यानी और ब्लड टेस्ट के अंदर इसकी वजह से कभी एमाइलेज बढ़ के रहता है, कभी शुगर वगैरह भी बढ़ के रहता है। अब मसला ये है कि पैनक्रियास होता क्यों है, इसके बहुत से रीज़न हैं। सबसे बड़ा जो रीज़न है वो है वायरस का इन्फेक्शन। कोई भी वायरस जो है इन्फेक्शन पैदा कर सकता है। इसके अलावा बहुत सारे लोग जो कार्बोहाइड्रेट फूड लेते हैं, जैसा चावल है और बहुत सारे कार्ब्स जिसके अंदर मौजूद हैं, ये भी जो है इन्फ्लामेशन और इन्फेक्शन पैदा करता है। कई लोग शराब पीते हैं और कई लोग जो कॉर्न का इस्तेमाल करते हैं, कॉर्न कहते हैं जो ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट और कोलास में पाया जाता है, सॉफ्ट ड्रिंक के अंदर पाया जाता है, जिसकी वजह से ये जो है इन्फेक्शन और इन्फ्लामेशन होता है, जिसकी वजह से बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होता है। अब जो है ये जो पैनक्रियास का जो फंक्शन ये है कि ये हमारे ब्लड शुगर को और ग्लाइकोजन को हमारे ब्लड में क्या करता है, मेंटेन करता है। अगर जो है इसके अंदर ख़राबी आ जाती है, इसके अंदर कुछ इश्यूज पैदा हो जाते हैं, तो जाहिर सी बात है डायबिटीज़ होने के पूरे चांसेस होते हैं। अब रहा मसला कि इससे हम कैसे बचें। पहली बात यह है कि अगर प्रॉब्लम है और बाकायदा ये प्रॉब्लम से बच्चे परेशान हैं या ख़ुद बड़े लोग भी इससे बहुत परेशान हैं, तो यूनानी ट्रीटमेंट बाकायदा करें, सिस्टमेटिक। बहुत अच्छा यूनानी में इसका क्या बोलते हैं ट्रीटमेंट है। और जो है ब्लड के अंदर जो सीरम एमाइलेज जो बढ़ के रहता है उसको भी कंट्रोल जो है होने के चांसेस हैं। मगर कब? उस वक्त जब आप सही तौर पर डाइट मेंटेन करते हैं, खाने की चीज़ों को मेंटेन करते हैं, क्योंकि ये आता ही है कोई कार्बोहाइड्रेट और अल्कोहल और सॉफ्ट ड्रिंक और जंक फूड के इस्तेमाल ज़्यादा करने की वजह से। तो सबसे पहली बात यह है कि अगर कोई अल्कोहल, जो कहते हैं ना कि हम कभी कभार शराब पीते हैं, तो बेहतर है कि वो कभी भी बंद कर दें। शराब कभी भी अच्छा नहीं है, वो नुकसान करने वाली चीज़ है। खाने के अंदर जो लो कार्बोहाइड्रेट जो फूड है वो उसका इस्तेमाल करें और जो है ज़्यादातर पानी इस्तेमाल करें और वेजिटेबल ऑयल और बटर का भी अवॉइड करें। तो ये जो है, इसके अलावा फास्टिंग, जितना आप फास्ट करोगे, अपने पेट को भूखा रखोगे, वक्त मिलता है हर ऑर्गन को जो है सुधरने का, अपने आप को ठीक करने का एक वक्त मिलता है। तो फास्टिंग करने से भी जो है बहुत हद तक ये डाइजेस्टिव इश्यूज जो है ठीक हो जाते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम शुरू होता है डाइजेशन से। आपको मालूम होना चाहिए कि पैनक्रियाज सिर्फ इंसुलिन और ग्लूकोजन पैदा नहीं करता, बल्कि 90% से ज़्यादा ये जो डाइजेस्टिव एंजाइम है उसको जो है वो प्रोड्यूस करता है। जब हमारा जो हाजिमा यानी डाइजेशन ख़राब हो जाता है तो सारी बीमारियां एक के बाद एक आना शुरू हो जाते हैं।